आज हम बात करेंगे labour supply, labour force, work force, unemployment और PARTICIPATION RATE के बारे में। ये इतने सारे टर्म्स जो आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, देखने में एक जैसे लगते हैं, इनका मायने अलग-अलग है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली हमारी टर्म है LABOUR SUPPLY। LABOUR SUPPLY किसको कहते हैं? Total hours that the workers wish to work at given real wage rate. जो हमारा वेज रेट चल रहा है उस वेज रेट के ऊपर जो वर्कर हैं वो कितने घंटे काम करने को तैयार हैं। ये वर्कर की मर्जी है कि गिवन वेज रेट पर वो छह घंटे काम करने को तैयार है या आठ घंटे काम करने को तैयार है या बारह घंटे काम करने को तैयार है। जितने घंटे हमें उन वर्कर्स के मिल रहे हैं उन घंटों का टोटल क्या कहलाता है? LABOUR SUPPLY। Corresponding to a particular wage rate, amount of labor that the workers are willing to offer. ये वर्कर की मर्जी के ऊपर, वर्कर की विश के ऊपर डिपेंड करता है। मैं तो कहूँगी उसकी जरूरत के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितने घंटे काम करेगा। अगर 2000 का रेट चल रहा है और उसकी जरूरत 2000 से पूरी हो रही है तो ठीक है, वो आठ घंटे काम करके खुश है, उसको 2000 रुपए मिल जाएँगे। लेकिन अगर उसकी जरूरत 4000 रुपए है तो वो डबल काम करने को राजी हो जाएगा। तो क्या होगी, हमारी LABOUR SUPPLY बढ़ जाएगी, क्योंकि LABOUR SUPPLY अल्टीमेटली टोटल घंटे हैं जिस पर रजामंदी के साथ वो वर्कर काम करने को तैयार है गिवन वेज रेट के ऊपर। एग्जाम्पल लेते हैं, जो हमारा अभी वेज रेट चल रहा है उसके ऊपर एक्स वर्कर है एक, वो 10 घंटे काम करने को काम कर सकता है, उसके हाथ में है कि वो 10 घंटे काम कर ले। लेकिन ये एक्स वर्कर सिर्फ 6 घंटे काम करने को तैयार है। इसके क्या कारण है? बहुत सारे कारण हो सकते हैं। हो सकता है उसकी जरूरतें ही कम है, उसको थोड़े पैसे में गुजारा हो जाएगा, और ये भी हो सकता है कि उसकी बॉडी अलाउ नहीं कर रही है या उसका मन नहीं कर रहा है। तो बात यहाँ आती है कि उस पर्टिकुलर वेज रेट के ऊपर जो वर्कर है वो कितने घंटे काम करने को तैयार है। चाहे तो 10 घंटे कर ले, लेकिन वो काम करेगा ही सिर्फ 6 घंटे, तो हमारी LABOUR SUPPLY जो है वो 6 आवर्स की काउंट होती है। ध्यान देने वाली बात यह है कि LABOUR SUPPLY की जब भी बात होगी रिलेशन टू वेज रेट के ऊपर होगी। नियमित वेज रेट एट प्रेजेंट जो चल रहा है इसके रिलेशन में ही LABOUR SUPPLY की बात की जाएगी। LABOUR SUPPLY कभी भी बिना वेज रेट के बात नहीं करता।
LABOUR SUPPLY मेजर किसमें करते हैं? देखो यहाँ मैंने आपको बताया टोटल आवर्स जो वो वर्कर काम करेंगे, तो हम किसमें LABOUR SUPPLY को मेजर करते हैं? देखो हाइट मेजर करते हो सेंटीमीटर में, मीटर में, है ना, वॉल्यूम मेजर करते हो लीटर में, इस तरह से। तो LABOUR SUPPLY किसमें मेजर करोगे? मैन आवर्स ऑफ वर्क, घंटे, इंसान कितने घंटे काम करेगा, इससे LABOUR SUPPLY मेजर होती है, या कितने दिन काम करेगा। तो कहने का मतलब मैन आवर्स या मैन डे, या तो घंटे की बात रहेगी हिसाब में या दिन की बात रहेगी, और आठ घंटों का एक दिन माना जाता है। एक उदाहरण लेते हैं, आपको आठ घंटे के लिए दो हजार रुपए मिल रहे हैं, ठीक है, और वो जो वर्कर है वो सोलह घंटे काम करने को तैयार है, क्योंकि उसको चाहिए कितना, उसको दो हजार से बात नहीं बनती, उसको चार हजार रुपए मिलेंगे। वही बंदा ज्यादा घंटे के लिए काम करने को तैयार है, बंदा वही, पर्सन एक ही था यहाँ पर भी, और जब वो सोलह घंटे काम कर रहा है बंदा वही है, इंसान वही है, लेकिन हमारी LABOUR SUPPLY बढ़ गई, LABOUR SUPPLY इंक्रीज हो गई, वर्कर इंक्रीज नहीं हुए। ध्यान से सुनो, वर्कर वही है, आठ घंटे के दो हजार दे रहे थे, वो सोलह घंटे काम करेगा, LABOUR SUPPLY बढ़ गई, पर्सन वही रहा। वर्कर इसलिए काम करने को तैयार हो जाता है क्योंकि उसको ज्यादा पैसे मिलते हैं। सो LABOUR SUPPLY के डेफिनेशन में टोटल आवर्स आएँगे कि कितने घंटे वो वर्कर काम करने को तैयार हैं। जब हम डेफिनेशन लिखेंगे तो वर्कर नहीं लिखेंगे, वर्कर्स लिखेंगे। वो समझाने के लिए हमने आपको एक वर्कर की बात की थी। तो क्या लिखोगे? टोटल घंटे जो सारे के सारे वर्कर हैं वो काम करने को तैयार हैं, तो कुल घंटे की बात है LABOUR SUPPLY। Total potential of workers calculated in hours, कितने घंटे वो काम कर सकते हैं, लेकिन कैलकुलेशन होनी है घंटों में। मान लीजिए सौ वर्कर का है आपके पास, जिसमें से चालीस वर्कर छह घंटे काम करने को तैयार है और साठ वर्कर दस घंटे काम करने को तैयार है। तो LABOUR SUPPLY क्या हुई? LABOUR SUPPLY घंटों में निर्धारित की जाती है, तो 40 मल्टीप्लाइड बाय 6 ये बन गया 240 और 60 मल्टीप्लाइड बाय 10 ये बन गया 600। तो आपके कुल LABOUR SUPPLY हो गई 840 वर्क आवर्स। आई थिंक आपको ये LABOUR SUPPLY अच्छे से समझ आ गई है। समाप्त के लिए मैं बता दूँ, घंटों की बात की जाती है, जितने वर्कर कितने घंटे काम करने को तैयार हैं निर्धारित वेज रेट पर। जब आप डेफिनेशन लिखेंगे तो वेज रेट का जरूर मेंशन कीजिए, वरना वो डेफिनेशन कंप्लीट नहीं है। आगे बढ़िए, अगली टर्मिनोलॉजी आती है LABOUR FORCE। ध्यान से सुनिए, LABOUR FORCE का वेज रेट से लेना देना कोई नहीं। पिछली सप, पिछली स्लाइड में LABOUR SUPPLY में मैंने बताया कि वेज रेट के साथ ही बात की जाती है, लेकिन LABOUR FORCE का वेज रेट के साथ कोई संबंध नहीं है।
LABOUR FORCE वो वर्कर हैं जो सच में काम कर रहे हैं या काम करने के इच्छुक हैं। ठीक है, जो काम कर रहे हैं उनको क्या बोला जाएगा? एक्चुअली वर्किंग या पर्सन्स वर्किंग। जो भी काम कर रहा है वो LABOUR FORCE में आ जाता है। और कौन आता है LABOUR FORCE में? जो विलिंग टू वर्क है, जो रेडी टू वर्क है, इच्छुक है काम करने का, पर्सन सीकिंग एंड और अवेलेबल फॉर वर्क। देखिए दो विभाजन है इस चीज के, ध्यान से सुनिएगा। एक तो जो काम कर रहा है और दूसरा जो काम करने का इच्छुक है। जो काम करने का इच्छुक है ना, उसके पास अभी काम नहीं है, लेकिन वो भी LABOUR FORCE में आता है। तो LABOUR FORCE में दो प्रकार के व्यक्ति आते हैं, या तो वो जो अभी इस एट प्रेजेंट काम कर रहे हैं, या वो जिनके पास काम है नहीं एट प्रेजेंट, लेकिन वो काम करने के इच्छुक हैं। अगर उनको काम दे दिया जाएगा तो वो जरूर काम करेंगे। तो ये दोनों तरह के वर्कर का टोटल जो है वो LABOUR FORCE कहलाता है। ठीक है, जो अनएम्प्लॉयड वर्ड है, बेरोजगार, उसका मतलब क्या है? उसको मैंने दो चीजों में विभाजित किया है, डिवाइड किया है। एक तो वो है बेरोजगार जो काम करना चाहता है, उसके पास काम ही नहीं है, बट उसको काम मिलेगा तो वो खुशी-खुशी काम करेगा। ठीक। दूसरा कैटेगरी वो है जो काम ही नहीं करना चाहता, वो बेरोजगार जो काम नहीं करना चाहता। बेरोजगारी के दो विभाजन हुए, एक वो बेरोजगार जो काम करना चाहता है लेकिन उसके पास काम नहीं है, उसको काम दो, वो काम करेगा। दूसरा, काम है नहीं ना उसने करना है, अगर तुम इस वाली कैटेगरी को काम दे भी दोगे तब भी वो काम नहीं करेगा। तो ये हो गए बेरोजगारी के दो टुकड़े, दो तरह के लोग होते हैं बेरोजगारी में। जो काम करने के इच्छुक हैं उनको हम WORKFORCE में ऐड करते हैं। WORKFORCE क्या है ये मैं अगली स्लाइड में बताऊँगी। जो काम करना ही नहीं चाहते उनको मैं WORKFORCE में ऐड नहीं करूँगी, ये आपको आने वाले आर्टिकल में अभी नेक्स्ट में पाँच मिनट में बताया जाएगा। तो बात हो रही थी LABOUR FORCE की। LABOUR FORCE is equal to वो लोग जो काम कर रहे हैं, दे आर वर्किंग। कैसे वर्किंग है? हो सकता है उनके पास जॉब हो, वो कहीं नौकरी कर रहे हैं, वो भी इसमें आएँगे। और जो अपना खुद का काम कर रहे हैं वो भी इसमें आएँगे। तो हैविंग अ जॉब, वो किसी के एम्प्लॉई हैं, वो भी आएँगे। और वो एम्प्लॉयर है, वो मालिक है, काम कर रहा है, वो भी इसमें आएगा। दोबारा से सुनिए, पहली कैटेगरी है पर्सन्स हु आर वर्किंग। कहाँ वर्किंग? किसी के पास काम कर रहे हो तो भी इसमें आएगा, और अगर वो खुद का काम कर रहा है वो भी इसमें आएगा। एक बात हो गई।
दूसरी बात, एक बात तो हमारी यहाँ खत्म होगी, पर्सन्स हु आर वर्किंग, जिसमें से दो कंडीशंस होगी, या तो वो काम कर रहे हैं या वो सेल्फ एम्प्लॉयड है। दूसरी कैटेगरी है वो काम नहीं कर रहे हैं, though not working but are seeking a job. Seeking a job मतलब काम ढूंढ रहे हैं, काम करने के इच्छुक हैं, they are available for work. अगर उनको काम मिलेगा तो वो खुशी खुशी जी काम करेंगे, ठीक है। इन दोनों को भी हम LABOUR FORCE में ऐड करते हैं। तो LABOUR FORCE क्या है? वो लोग जो काम कर रहे हैं, कैसा भी काम हो, भले आप किसी के यहाँ नौकरी कर रहे हो या आपने आगे काम करने वाले रखे हुए हैं, पर्सन्स हु आर वर्किंग वो भी LABOUR FORCE में आते हैं, और वो लोग भी LABOUR FORCE में आते हैं जो काम नहीं कर रहे, बेरोजगार हैं, लेकिन काम ढूंढ रहे हैं, काम करने को तैयार हैं, जिस घड़ी उनको काम मिल जाएगा वो खुशी-खुशी काम करेंगे। तो ये होता है LABOUR FORCE। आगे बढ़िए। Total number of people who are eligible for work, including employed people and including unemployed people. LABOUR FORCE में काम करने वाले लोग आते हैं जो काम कर सकते हैं, इसमें एम्प्लॉयड भी होते हैं जो, अ, रो-, जिनके पास रोजगार है, और वो भी आएँगे जो बेरोजगार हैं। कैसे वाले बेरोजगार आएँगे मैं आपको बताती हूँ। LABOUR FORCE का टोटल है वो लोग जिनके पास काम है या वो लोग जो काम ढूंढ रहे हैं, काम करने के इच्छुक हैं। एग्जाम्पल लो, ये कॉलेज है, इस कॉलेज में से इस साल 500 बच्चे पास आउट हुए हैं, डिग्री खत्म करी उन्होंने, ग्रेजुएशन की, और 500 बच्चे इस कॉलेज में से निकले हैं। ये 500 के 500 विद्यार्थी काम करने के इच्छुक हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो वो नौकरी ढूँढने लग गए। क्या हुआ कि 300 लोगों को मिल गई नौकरी, बहुत अच्छी बात है जी, वो काम पे लग गए, और बाकी के जो 200 थे उनको नौकरी मिली नहीं, लेकिन वो नौकरी ढूंढ रहे हैं, वो काम करने को तैयार है, परंतु काम अभी मिला नहीं है। तो LABOUR FORCE क्या होगा? 300 प्लस 200 500। तो ये जो बेरोजगार बैठे हैं 200, जिनको काम नहीं मिला, वो भी LABOUR FORCE में आएँगे। कारण ये है, क्यों आएँगे LABOUR FORCE में? क्योंकि ये काम करने के इच्छुक हैं, they are searching for jobs. तो 300 वाले तो आ ही गए क्योंकि इनको तो मिल ही गया काम, और 200 वाले भी LABOUR FORCE में ऐड होंगे। ये जो 200 वाले हैं जिनको काम अभी नहीं मिला, ये इक्वली एजुकेटेड है, पढ़ाई इनकी 300 वालों के बराबर ही है, इनका टैलेंट, इनकी क्षमता, इनकी कैपेबिलिटी भी 300 के बराबर ही है। ये निर्धारित वेज रेट पर काम करने को बहुत खुशी-खुशी तैयार हैं, वो क्वालिफाइड हैं वर्क के लिए, कैपेबल हैं, उनमें, अ, अ, सब एजुकेशन भी है, ठीक है, लेकिन बेचारों को नौकरी नहीं मिली, लेकिन इनको हम LABOUR FORCE में ऐड करते हैं। तो ध्यान से सुनो, 300 लोग जिनको काम मिल गया है उसको मैं बोलती हूँ WORKFORCE, और 200 जो काम करने के इच्छुक हैं लेकिन इनको काम नहीं मिला है उनको हम बोलते हैं अनएम्प्लॉयड। क्लियर? आगे बढ़िए।
पर्सन who is working, जो काम कर रहा है वो हो गया LABOUR FORCE. पर्सन जो काम ढूंढ रहा है लेकिन है वो बेरोजगार बेचारा, इस क्षण वो बेरोजगार है लेकिन काम ढूंढ रहा है, वो भी क्या हो गया हमारा LABOUR FORCE. क्लियर? अब एक एग्जाम्पल लीजिए कि मिस्टर पी हैं, ये एक दुकानदार है, कोई भी दुकान है इनकी, सब्जी की दुकान हो सकती है, राशन की दुकान हो सकती है, बेडशीट की दुकान हो सकती है, एक दुकानदार है। तो ये है मिस्टर पी। ये है मिस्टर क्यू जो एक कंपनी में काम करते हैं, सीनियर मैनेजर, अच्छी खासी इनकी तनख्वाह है। ये मिस्टर आर है, ये भी एक कंपनी में काम करते हैं लेकिन ये स्वीपर है, ठीक। ये मिस्टर एस है, ये बेरोजगार है लेकिन काम करने को तैयार है, इच्छुक है काम करने को, जिस घड़ी इनको काम मिलेगा ये खुशी-खुशी काम करने को तैयार हो जाएँगे। ये मिस्टर टी है, ये भी बेरोजगार है लेकिन ये काम करना ही नहीं चाहते, इनको काम मिल भी गया तो भी जय सीताराम ये काम नहीं करेंगे। ओके, तो mister P, mister Q, mister R, mister S, ये वाली जो कैटेगरी हमने आपको बताई ये LABOUR FORCE में आएगी। तो LABOUR FORCE में कौन-कौन से लोग आते हैं? खुद का काम करने वाले लोग आएँगे, दूसरे के यहाँ काम करने वाले लोग आएँगे, अनएम्प्लॉयड बेरोजगार भी आएँगे लेकिन वो काम करने के इच्छुक होने चाहिए, ये सब LABOUR FORCE में आएँगे। तो ये जो मिस्टर टी है जो बेरोजगार है लेकिन काम करना ही नहीं चाहते, ये LABOUR FORCE में नहीं आएँगे। I hope अब आपको ये अच्छे से समझ आ गया है। नेक्स्ट, LABOUR FORCE में हम सिर्फ 15 से 60 साल के लोगों को ही इंक्लूड करते हैं। 15 से छोटे साल के लोग बच्चा कहलाता है, हम उनको चाइल्ड लेबर में, हम उसको LABOUR FORCE में इंक्लूड नहीं करते। और 60 से ऊपर हम रिटायरमेंट एज मानते हैं, उनको भी हम LABOUR FORCE में शामिल नहीं करते। अब LABOUR FORCE निकालना कैसे है, फॉर्मूला क्या रहेगा? शुरू करो सबसे पहले total population of the country की, जितनी भी पॉपुलेशन है उसको लिख लीजिए। उसमें से ये तीन चीजें आप माइनस करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। सबसे पहली चीज आप माइनस करो वो लोग जो काम कर ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि या तो वो बुजुर्ग हैं, 60 साल से ऊपर हैं, या हैंडीकैप्ड हैं, डिसेबल्ड लोग हैं, इनको हम LABOUR FORCE में शामिल नहीं करते। पॉपुलेशन में से ये वाले लोग हटा दीजिए। सेकंड नंबर पे क्या सब्ट्रैक्ट करना है, वो लोग जो काम करना ही नहीं चाहते, नहीं करना वे काम, ठीक है, तो उनको भी निकाल दो। और तीसरा नंबर है people who are not available for work. तुमने उनको काम दिया लेकिन वो थे ही नहीं काम करने के मूड में, या दे वर नॉट अवेलेबल, वो उस समय प्रेजेंट ही नहीं थे, इनको भी आप निकाल दीजिए। तो total population of the country में से इन तीन चीजों को आप माइनस कर दीजिए तो आपका आ जाएगा LABOUR FORCE.
नेक्स्ट, अब बात पते की यह है कि LABOUR SUPPLY और LABOUR FORCE में अंतर क्या होता है। अभी पिछली स्लाइड्स में मैंने आपको अच्छी तरह से बताया इन दोनों का मतलब। अब बात करेंगे डिफरेंस की। LABOUR SUPPLY क्या है? सप्लाई ऑफ लेबर है, नाम से ही पता चल रहा है। टोटल वर्क आवर्स बोले थे ना, वो सप्लाई ऑफ लेबर। बात किसकी की जाएगी? Corresponding to different wage rate. अभी के निर्धारित वेज रेट पर कितने लोग काम करने को तैयार हैं, वो है हमारी LABOUR SUPPLY। कैसे याद रखोगे? Supply of labour wage rate के, इस वाले वेज रेट के ऊपर कितनी सप्लाई है हमारी। सप्लाई ऑफ लेबर मेजर होती है या तो मैन डेज में या मैन आवर्स में, या तो दिहाड़ी के बेस पे कितनी दिहाड़ियाँ लगाई या कितने घंटे लगाए। और इसकी बात हमेशा वेज रेट से रिलेटेड ही होगी। वेज रेट के बिना LABOUR SUPPLY का कोई मतलब नहीं है। बात करो LABOUR FORCE की, LABOUR FORCE वो लोग हैं, नंबर ऑफ पीपल हैं। ना तो यहाँ दिहाड़ी काउंट होती है, ना यहाँ घंटे काउंट होते हैं, लोग काउंट होते हैं, नंबर ऑफ पीपल, या तो वो काम कर रहे हैं या काम करने के इच्छुक हैं। ठीक है, अभी पिछली स्लाइड में अच्छे से बताया था। और LABOUR FORCE में वेज रेट का कोई लेना देना नहीं है। Next point, supply of labour जो है वो बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है, बावजूद इसके कि नंबर ऑफ वर्कर्स उतने ही रहेंगे। नंबर ऑफ वर्कर मान लो सौ है, सौ नंबर ऑफ वर्कर्स के साथ LABOUR SUPPLY बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी? क्योंकि घंटे बढ़ा देंगे। उतने ही सौ वर्कर काम करने के घंटे अगर बढ़ा देते हैं तो हमारी LABOUR SUPPLY बढ़ गई। तो उन्हीं लोगों के साथ हमारी LABOUR SUPPLY कम भी हो सकती है। भैया वो ये भी कह सकते हैं कि हमने सिर्फ छह घंटे काम करना है, वो ये भी कह सकते हैं कि हमने सोलह घंटे काम करना है। तो उतने ही लोगों के साथ LABOUR SUPPLY बढ़ भी सकती है और कम भी हो सकती है। और वन डे, एक दिहाड़ी आठ घंटे के बराबर काउंट की जाती है। अब LABOUR FORCE तो भैया तभी बढ़ेगा और कम होगा जब नंबर ऑफ पर्सन्स बढ़ेंगे या कम होंगे। यहाँ ऐसा नहीं था, उतने ही लोगों के साथ LABOUR SUPPLY बढ़ और कम हो सकती है, लेकिन LABOUR FORCE तभी बढ़ेगा जब लोग बढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि साइज ऑफ LABOUR FORCE क्या होता है? टोटल नंबर ऑफ पीपल जो अभी काम कर रहे हैं या काम करने के इच्छुक हैं। क्लियर? नेक्स्ट, अब आता है नया टर्म WORKFORCE। WORKFORCE वो नंबर ऑफ पर्सन्स हैं जो सच में काम कर रहे हैं। इसमें वो लोग शामिल नहीं किए जाते जो विलिंग टू वर्क हैं, जो बेरोजगार हैं लेकिन काम करने के इच्छुक हैं, उनको हमने WORKFORCE में ऐड नहीं करना, उनको LABOUR FORCE में ऐड किया जाता था। तो WORKFORCE क्या है? वो लोग जो सच में काम कर रहे हैं, जिनको काम मिल गया।
Who are actually employed at a particular time. इस क्षण कितने लोगों के पास रोजगार है, वो है हमारा workforce. Persons who are actually working का मतलब क्या रहेगा? Persons who are engaged in productive activity. जैसा कि पिछले एग्जांपल में बताया था, एक कॉलेज में से 500 लोग ग्रेजुएट होकर निकलते हैं, सारे के सारे इक्वली टैलेंटेड हैं, काम करने की क्षमता है, 300 को नौकरी मिल जाती है, 200 को नौकरी नहीं मिलती है, लेकिन वो काम ढूंढ रहे हैं, काम करने के इच्छुक हैं। लेकिन WORKFORCE में क्या आएगा? सिर्फ और सिर्फ ये 300 ही आएँगे जिनको सच में नौकरी मिल गई। तो ये 200 को मैंने WORKFORCE में ऐड नहीं करना। तो WORKFORCE क्या है? वो लोग जो काम कर रहे हैं इस क्षण। WORKFORCE LABOUR FORCE का ही पार्ट है। इस वाले एग्जांपल में LABOUR FORCE कितना बनता था? 500, लेकिन WORKFORCE बन रहा है 300, इसलिए मैं ये मानते हैं कि WORKFORCE LABOUR FORCE का पार्ट है। Workforce is equal to labour force minus number of persons not working but are willing to work. इस 500 में से ये 200 मैं माइनस कर दूं जिनको नौकरी अभी नहीं मिली है, तो आंसर आएगा 300। तो मेरा WORKFORCE क्या है? 300। प्लीज इस फॉर्मूले को आप अच्छे से लिख लीजिए और याद कर लीजिए। नेक्स्ट, LABOUR FORCE मान लीजिए 100 है, जिसका टोटल बनता है 70, जो कि WORKFORCE है, मतलब 70 को नौकरी मिल गई और 30 जो है अनएम्प्लॉयड हैं, बेरोजगार हैं, काम ढूंढ रहे हैं, काम के इच्छुक हैं। तो काम कितने लोगों के पास है? 70 लोगों के पास, उनको मैं एम्प्लॉयड बोलती हूँ। बेरोजगार लेकिन काम करने के इच्छुक, उनको मैं क्या बोलती हूँ? 30। तो LABOUR FORCE बन गया 100 is equal to 70 plus 30। इसमें से अनएम्प्लॉयड कैसे निकालना है? प्लीज ये फॉर्मूला याद कीजिए। Unemployed is equal to labour force minus workforce. Labour force है 100, इसमें से 70 निकाल दो, आंसर आ गया 30। ठीक है, इसी फॉर्मूले से आप ये फॉर्मूला डिराइव कर लीजिए। WORKFORCE क्या होता है? Labour force minus unemployed. Okay, next, अब आती है बात UNEMPLOYMENT की। UNEMPLOYMENT कैसे निकाला जाएगा? It is the difference between the labour force and the workforce. तो नंबर ऑफ पर्सन्स अनएम्प्लॉयड का formula labour force minus workforce, इसको समझाते हैं। नंबर ऑफ पर्सन्स अनएम्प्लॉयड की मतलब यहाँ पर विलिंग टू वर्क, इच्छुक है काम करने के लेकिन काम नहीं है। This is equal to labour force का टोटल किसका होता है? Employed plus willing to work. और WORKFORCE क्या होता है? एम्प्लॉयड। तो आप ध्यान से देखो, यहाँ पर ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये कट जाएगा और willing to work willing to work equal हो गया। तो फॉर्मूला क्या बना? Number of persons unemployed is equal to labour force minus workforce. Next, another important term is the rate of unemployment. आपको ये क्वेश्चन आ सकता है, आप क्या लिखेंगे? नंबर ऑफ पर्सन्स अनएम्प्लॉयड, जितने बेरोजगार हैं उसको न्यूमरेटर में लिख दीजिए, divided by size of labour force into 100। ध्यान देने वाली बात यह है कि न्यूमरेटर में क्या आना है, प्लीज याद कीजिए, डिनोमिनेटर में साइज ऑफ LABOUR FORCE आना है। जनरली स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है, इसलिए मैं बार बार बोल रही हूँ फॉर्मूले को लिख लीजिए।
नेक्स्ट टर्म आती है participation rate. Participation rate population का वो भाग है, वो प्रपोर्शन है जो कि actively engaged in the process of production है। प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में मतलब वो काम कर रहा है, काम करने का मतलब वैल्यू एडिशन कर रहा है, कुछ ना कुछ काम हमारी कंट्री के लिए वैल्यू ऐड कर रहा है। पॉपुलेशन का वो पोर्शन जो काम कर रहा है उसको बोला जाता है PARTICIPATION RATE। ठीक है ना? किसमें पार्टिसिपेट कर रहा है? रोजगार में पार्टिसिपेट कर रहा है, काम कर रहा है, कमाई कर रहा है, वैल्यू एडिशन कर रहा है, प्रोडक्शन एक्टिविटी में इंगेज्ड है। PARTICIPATION RATE EMPLOYMENT situation को एनालाइज करने में बहुत हेल्प करता है। अगला टर्म है मेरे पास LABOUR FORCE PARTICIPATION RATE। देखिए, वर्किंग पॉपुलेशन का वो सेक्शन जो 16 से 64 साल की उम्र में है और काम कर रहा है या काम ढूंढ रहा है, उसको हम बोलते हैं LABOUR FORCE PARTICIPATION RATE, LFPR। जो लोग पढ़ रहे हैं, जो हाउसवाइफ्स हैं, उनको हम काउंट नहीं करते हैं, और 64 साल के ऊपर के बुजुर्ग जो हैं उनको भी हम LABOUR FORCE में काउंट नहीं करते हैं। LABOUR FORCE का मतलब जो लोग काम करने के इक्विवेलेंट है, क्वालिफाइड है, भले काम है भले काम नहीं है, मतलब वो बेरोजगार जो काम करने के इच्छुक हैं उनको भी हम LABOUR FORCE में ले लेते हैं। तो आपका LFPR क्या रहेगा? न्यूमरेटर में आएगा LABOUR FORCE, जिसका फॉर्मूला मैंने अच्छे से बताया है। डिनोमिनेटर में आएगा total working age population. Please ध्यान रहे, टोटल पॉपुलेशन नहीं लेना, वर्किंग एज पॉपुलेशन, काम करने के लायक जो लोग हैं, इसमें बच्चे नहीं आएँगे, हाउसवाइफ नहीं आएँगे, बुजुर्ग नहीं आएँगे। सो I am repeating it कि टोटल वर्किंग एज पॉपुलेशन लेना है मल्टीप्लाइड बाय 100। अगर एक कंट्री में LFPR 50% है, इसका मतलब 100 लोग अगर वर्किंग एज के हैं, काम करने के लायक अगर 100 लोग हैं, तो उसमें से 50 है LABOUR FORCE। उस LABOUR FORCE में से 35 तो काम कर रहे हैं, रोजगार है, और 15 जो है अभी वो बेरोजगार है, उनको काम नहीं मिला है। तो 35 हो गए WORKFORCE और 15 हो गए अनएम्प्लॉयड। क्लियर? ये फॉर्मूला प्लीज आपकी टिप्स पे होना चाहिए। LFPR जिसके बारे में बात कर रहे हैं, 2017-18 में 49.8% था और 11-12 में 55.9% था। तो LABOUR FORCE PARTICIPATION RATE इस साल से इस साल में आप डिफरेंस जो है वो देख सकते हैं। नेक्स्ट, वर्कर पॉपुलेशन रेशियो किसको कहते हैं? देखिए वर्कर एक टर्म आती है, पॉपुलेशन दूसरी टर्म आती है। वर्कर होता है जो इकोनॉमिक एक्टिविटी में भाग्य दे रहा है, भाग अपना कर रहा है, काम कर रहा है, जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रहा है, कुछ रोजगार कर रहा है, कुछ कमाई कर रहा है। वर्कर के पास नौकरी होती है, ठीक है। The section of population who is working, तो वर्कर उसको कहा जाता है पॉपुलेशन का वो लोग जो काम कर रहे हैं। पॉपुलेशन किसको कहते हैं? Total number of people residing in a country at a particular time. इस समय हमारे देश में कितनी जनता है वो सारी की सारी जनता पॉपुलेशन कहलाती है। वर्किंग पॉपुलेशन की बात नहीं कर रही हूं मैं, वर्किंग पॉपुलेशन वो होगी उस जनता का कितना पोर्शन काम करने के लायक है। पॉपुलेशन मतलब टोटल जनता। तो W P R worker population क्या हुई, न्यूमरेटर में आएगा नंबर ऑफ वर्कर, कितने लोग रोजगार में हैं, डिवाइडेड बाय टोटल जनता मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। अगर हजार में से 600 के पास काम है, हजार लोग हैं टोटल और 600 के पास काम है, तो डब्ल्यू पी आर क्या बनेगा जी आपका 60% बन जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए एल एफ पी आर क्या हुआ, labour force divided by population into hundred. W P R क्या हुआ, worker divided by population into hundred. W P R worker population ratio जो है वो रूरल एरिया में ज्यादा होती है, गांव में ज्यादा होती है, क्योंकि गांव में लोग काम करते हैं, गांव में औरतें भी काम करती हैं। शहरों में औरतें कम काम करती हैं क्योंकि गांव में पैसे की जरूरत ज्यादा होती है, वहाँ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नहीं होती हैं, तो जो मेन काम भी करते हैं वो इतना पैसा नहीं कमा पाते, इसलिए औरतों को भी रोजगार में उतरना पड़ता है। वहां पर तो कभी-कभी बच्चे भी काम करते हैं क्योंकि वहां एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज ही लिमिटेड हैं। ओके, तो ये आज का आर्टिकल हमारा यही खत्म होता है। I hope मैंने आपको अच्छे से समझाया है। इसके रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. Stay safe, stay blessed.